दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि आप अपने Smartwatch से कैसे आप अपना हार्ट बीट चेक कर सकते हैं, कि हार्ट रेट आपका क्या चल रहा है इस समय, वो कैसे चेक कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको सभी को बताऊंगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहले आप सभी को ये फोटो अगर आप अपने Smartwatch में कनेक्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दी है, आप वो वीडियो जाकर देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आशीष और आप सभी का हमारे इस नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों सबसे पहले आप सभी को करना है कि इस वाली बटन पर क्लिक करना है, उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे, ऊपर की ओर करेंगे, करने के बाद ऊपर की ओर ले जाएंगे, यहाँ हेल्थ का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ एक एचआर लिख के आ रहा होगा, इस एचआर पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ये देखिए हार्ट बीट जो है आपका रेटिंग करना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर मेजरिंग लिख के आ रहा है, तो यहाँ पर हार्ट बीट जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। अब आपकी जो हार्ट बीट है वो यहाँ पर दिखाई देने लगेगी। आपको कुछ समय का जो है वेट करना है, थोड़ा यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर वेट कर लीजिए, तो यहाँ पर छियालीस, पैंतालीस, छियालीस इस तरीके से दिखाई दे रही है। तो ये जो है काफ़ी लो है, कम से कम नहीं साठ के ऊपर होना चाहिए, सत्तर बहत्तर के ऊपर होना चाहिए, और नॉर्मली सत्तर से सौ के बीच में होना चाहिए लगभग, तब तक सही रहता है। तो अभी ये चेक कर रहा है, फिर उसके बाद पता चलेगा कि फाइनल क्या होती है। ये ऑटोमेटिक जो है वो चेक करती है, तो इसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना है। तो यहाँ पर ये देखिए मेजर ले रहा है, तो चौवन पचपन के पास ले जा रहा है। अगर ये मान लीजिए साठ के ऊपर गई तब तो नॉर्मल रहती है, अगर साठ के नीचे रह जाती है तो ये मान लीजिए कि आपकी हार्ट बीट जो है वो थोड़ा लो है। तो अभी देखते हैं ये कितनी बताएगा। और इससे पहले मैंने आप सभी को bp check करने के बारे में वीडियो बनाया बताया हूँ, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट पे जाकर देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। ये Smartwatch जो है आप सभी की बॉडी का जो है चेकअप कर सकता है कि मतलब इस, तो यहाँ पर छाछठ दिखा रहा है, तो ये इजीली नॉर्मल है, काफ़ी अच्छा है। तो इस प्रकार आप अपने Smartwatch से अपनी हार्ट बीट को चेक कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए हमारे चैनल को, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पे ऑन जरूर कर लीजिए। आज के इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। Thanks for watching my video. जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय दोस्तों।